अस्सलाम वालेकुम guys, we are back with another video. Welcome to the market updates. और एक इंपॉर्टेंट चीज़ करना चाहूँगा, काफ़ी ज़्यादा लोग हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ वीडियो को उसके थंबनेल के ऊपर जज कर लेते हैं और पूरी वीडियो नहीं देखते, ठीक है, और सिर्फ और सिर्फ थंबनेल से वीडियो को जज कर लेते हैं। तो यार ये आप बहुत गलत कर रहे हो। कल की वीडियो के अंदर हमने आपको यही कहा था कि बाइनेंस के सिर्फ और सिर्फ फंड्स चल रहे हैं, उसको जो सीईओ उसको हटा के रिचर्ड को जो वो नया सीईओ बना दिया कि आपके फंड्स जो है वो एक तरीके से सेफ है और जब तक BTC आपके पास सपोर्ट जोन को होल्ड कर रहा है हम चालीस हज़ार के ऊपर तक जो है वो जा सकते हैं। और थंबनेल के अंदर भी मैंने कोई ऐसी गलत बात नहीं की थी, लेकिन कुछ लोग होते हैं जो सिर्फ और सिर्फ नेगेटिव चीज़ों के ऊपर जो है वो यहाँ पे फोकस करते हैं। तो यार पूरी वीडियो देख लिया करो, ठीक है। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब मस्ट कर दीजिएगा, क्योंकि स्टिल हमारे पास फोर्टी परसेंट लोग हैं जो कि वीडियोस तो मेरी डेली बेसिस के ऊपर देख रहे हैं लेकिन अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, तो यार सब्सक्राइब करो। अच्छा, अब वीडियो को यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे BTC का हमारे पास अगर हम फोर आवर्स में देखेंगे, एट आवर्स में देखेंगे, किसी भी टाइम फ्रेम में देखेंगे तो हमारे पास एक चीज़ वाज़ेह है कि ये जो रेजिस्टेंस है आपके पास थर्टी एट थाउजेंड डॉलर्स वाली एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, ठीक है, जो कि BTC को आपके पास ऊपर नहीं जाने दे रही। अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो हमें यहाँ पे तीसरी दफ़ा जो है वो रिजेक्शन मिल रही है और अभी भी हम स्टिल ट्राई कर रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखोगे पहला टॉप लगा, दूसरा टॉप, तीसरा टॉप। अब इस पैटर्न एक बन जाता है, इस पैटर्न को हम कहते हैं kind of triple top pattern. ये चीज़ कल मैंने टेलीग्राम में भी रात को बताई जब BTC ऊपर था। देखो सुबह तीन बजे ये मैं आप लोगों को अपडेट दे रहा हूँ, रात के मतलब तीन बजे आधी रात होती है उस वक्त मैं आपको अपडेट दे रहा हूँ। तो टेलीग्राम मस्ट ज्वाइन कर लो, क्योंकि अभी जो मार्केट चल रही है ना वो पूरे तरीके से आपके पास जो है वो फंडामेंटल्स के ऊपर चल रही है, न्यूज़ के ऊपर चल रही है। कल जो ये जो पंप आया उसके पीछे आपके पास जो रीज़न था उसके अंदर एसईसी कमिश्नर जो है उन्होंने कहा कि हम बिटकॉइन के स्पॉट ईटीएफ को अप्रूव करने के लिए इस तरीके से नहीं बैठ सकते। मतलब एक अच्छी न्यूज़ थी कि अप्रूव हो जाना चाहिए, ठीक है। तो ये एक बहुत अच्छी न्यूज़ थी जिसकी वजह से BTC के अंदर हमने जो है वो मोमेंटम देखा। और कुछ ऑल्ट्स जो कि परसों बिटकॉइन की डोमिनेंस की वजह से बीस बीस पंद्रह पंद्रह परसेंट जो थे वो रिजेक्ट हुए थे, आज कल उन्होंने भी हमारे पास जो है वो पाँच दस परसेंट जो है वो रिकवरी दिखाई इस न्यूज़ के आने के बाद। अब BTC के अंदर ये जो ट्रिपल टॉप है ये उस वक्त तक ही वैलिड है जब तक आपके पास, अगर मैं आपको इसकी कुछ एग्जांपल्स दिखा दूं, जैसे ट्रिपल टॉप के पास कुछ इस तरीके से फॉर्म होता है, ये एग्जांपल्स आपको हज़ारों एग्जांपल्स मिल जाएंगे। मतलब एक रेक्टेंगल के अंदर हम पहले सर्कुलेट करते हैं BTC के अंदर और हमारे पास अगर बॉटम हमारे पास जो है वो ब्रेक होता है देन इसकी जो है वो वैलिडेशन होती है। हमारे पास काफ़ी इस तरीके की एग्जाम्पल्स जो है वो आपको जो है वो मिल जाएंगे, ठीक है। तो अब आपके पास ये ट्रिपल टॉप उस वक्त तक ही इनवैलिडेट है जब तक हमारे पास ये एरिया ब्रेक नहीं होता। ये एरिया थर्टी एट थाउजेंड डॉलर्स को बिटकॉइन ने फ्लिप किया, फ्लिप करते ही आपका ये जो पैटर्न है इनवैलिडेट हो जाएगा और मार्केट आपके पास जो है वो अच्छी रैलीज दे सकती है। अब ये जो रेजिस्टेंस है ना ये कोई आम रेजिस्टेंस नहीं है। मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ, अगर यहाँ पे हम BTC का वीकली चार्ट ओपन करें, ठीक है, यहाँ पे अगर हम फिलहाल हर चीज़ को भी करंटली भूल जाए BTC के अंदर, अब यहाँ पे आप देखोगे आपके पास ये जो एरिया ना ये वैसे ही बहुत इंपॉर्टेंट हमारे पास जो है वो रोल निभाता है। ये जो मतलब थर्टी एट थाउजेंड डॉलर से लेकर थर्टी सिक्स थाउजेंड टू हंड्रेड वाला जो रेजिस्टेंस जोन है, इसमें BTC को काफ़ी रुकावटें आती हैं और हम इजीली इसको ब्रेक नहीं करते। देखो जब लास्ट टाइम हमारे पास एक बेयर रन की शुरुआत हुई थी ना, तो वो इस सपोर्ट जोन को ब्रेक होने के बाद ही हुई थी। हम सपोर्ट को ब्रेक करने के बाद कंटिन्यूसली डंप कर रहे थे। और ऐसा हुआ है कि जब हमने इस रेजिस्टेंस जोन को फ्लिप किया ना, जब भी हमारे पास रेजिस्टेंस जोन जो है, जब हमारे पास सपोर्ट ब्रेक होने के बाद ये I am sorry, जब रेजिस्टेंस हमारे पास ये कंफर्म होती है, ठीक है, जैसे यहाँ पे हमें रेजिस्टेंस कंफर्म किया और जैसे हम इस रेजिस्टेंस जोन को हम ब्रेक करते हैं, हम हमेशा BTC के अंदर एक अच्छी रैली देखते हैं। लाइक, लाइक लास्ट टाइम जब हमने इसको फ्लिप किया, हमने BTC के अंदर देखा कि हमारे पास 54% तक की जो है वो रैली आई। देन अगेन हमने वापस जब इसको फ्लिप किया, वेट, ओके, देन अगेन जब हमने इसको वापस फ्लिप किया इस जोन को, तो हमने वापस BTC के अंदर जो एक बहुत अच्छी रैली देखी ऑलमोस्ट 40% तक की, ठीक है। इसके बाद जब वापस हमने इस एरिया को रिट्रेस किया, हमने रिट्रेस करते ही वीक के अंदर जो ऑलमोस्ट 20-20% की रैलीज जो है वो देखी। तो ये चीज़ तो कंफर्म हो जाती है कि जब तक ये जोन सपोर्ट था हमारे पास, ये बहुत अच्छी सपोर्ट हुआ करता था, और करंटली हमारे पास जब तक हम इसके बिलो तो ये एक रेजिस्टेंस है। और अभी भी एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि अगर हम इस रेजिस्टेंस को फ्लिप कर देते हैं अच्छे अच्छे वॉल्यूम के साथ, तो वी कैन एक्सपेक्ट कि यहाँ पे आपके पास दूर दूर तक फोर्टी टू थाउजेंड डॉलर्स तक कोई इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस आपके पास नहीं है। तो BTC के अंदर एक्सपेक्ट किया जाता है कि फोर्टी टू थाउजेंड डॉलर्स आपके पास क्विकली अचीव हो सकता है और चांसेस है कि फिफ्टी थाउजेंड डॉलर्स तक भी हम जाएंगे। अभी ETF की न्यूज़ को डिले किया गया है, लेकिन एक ये भी चीज़ है कि जब आपके पास ETF एक्चुअल के अंदर अप्रूव होंगे तो सेल द न्यूज़ वाला सीन भी जो है वो हो सकता है। मतलब सिर्फ रूमर्स की वजह से जो थी वो मार्केट पंप हुई और जब एक्चुअल में वो चीज़ हुई तो मार्केट जो है वो गिर गई, ठीक है। जैसा कि हमारे पास पास्ट में हुआ है, जब हमारे पास एल सल्वाडोर का यहाँ पे जो है जब BTC वहाँ पे रेगुलेट हुआ था, ठीक है, नेटिव करेंसी बन गया था एल सल्वाडोर के अंदर। सो एवरीवन वाज, जब न्यूज़ आई थी ना कि ये हो जाएगा, तब BTC यहाँ पे फोर्टी थाउजेंड डॉलर से पंप होकर हमारे पास ऑलमोस्ट फिफ्टी टू थाउजेंड डॉलर तक आ गया था। और जिस दिन एक्चुअल में वो एल सल्वाडोर का रेगुलेशन हो गई, उस दिन क्या हुआ, मार्केट हमारे पास क्रैश कर गई। विद इन टू वीक्स हमारे पास BTC जो है फोर्टी थाउजेंड डॉलर पर आ गया, पच्चीस परसेंट तक जो है वो मार्केट गिर गई, जिसमें ऑल्ट्स बुरे तरीके से जो थे वो मुतासर हुए थे। तो करंटली हमारे पास ये सिनेरियो हो सकता है। अब आपने देखना ये कि हमारे पास ये जो रेजिस्टेंस है ये फ्लिप करता है, थर्टी एट थाउजेंड डॉलर्स वाला एरिया अगर फ्लिप होता है, इसके अबव क्लोजिंग होती है, देन हम ओवरऑल बिटकॉइन के ऊपर जो है वो बुलिश है। और काफ़ी एक्सपर्ट्स जो है वो इस रेजिस्टेंस को एज इंडिकेटर यूज़ कर रहे हैं कि ये जो है वो बॉर्डर है बिटवीन द बुल और बियर मार्केट। लेकिन मैं पर्सनली क्या चाहता हूँ, मैं पर्सनली चाहता हूँ कि BTC इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करे। ब्रेक करने के बाद BTC अचानक से बड़ी बड़ी रैलीज ना दे, बल्कि BTC काइंड ऑफ कंसोलिडेशन करे, ठीक है। कंसोलिडेशन किस वे में, कंसोलिडेशन आपके पास एक इस तरीके की कंसोलिडेशन BTC क्रिएट करे जिसमें हमारे पास, मैं एक्चुअल में चाहता हूँ कि जो डोमिनेंस आपके पास वीकली आपके पास सपोर्ट जोन बनती आ रही है BTC डोमिनेंस के अंदर, और फिर आपके पास ये ट्रेंड लाइन सपोर्ट बनती आ रही है, trend line support at least BTC fifty one point fifty percentage को ब्रेक करे ताकि पैसा हमारे पास ऑल्ट में आए। क्योंकि अगर आप ऑल्ट्स को देखोगे ना तो वो इतना हमारे पास नहीं कर रहे जितना हमारे पास BTC एक अच्छा ट्राई कर रहा है, जितना हमारे पास बड़े बड़े कॉइन कर रहे हैं, लेकिन काफ़ी mid caps, low caps, alt coin उस तरीके से नहीं जा पा रहे, ठीक है। अगर हम बात करें जब लास्ट टाइम BTC ऑलमोस्ट फोर्टी थाउजेंड डॉलर्स के ऊपर ट्रेड हुआ करता था, तब लिंक की प्राइस हमारे पास थर्टी फाइव से फोर्टी डॉलर्स हुआ करती थी, बीएनबी की प्राइस हमारे पास मोर देन थ्री हंड्रेड डॉलर्स हुआ करती थी। अभी अगर हम कंपेरिजन में लास्ट टाइम की रैली को अभी के ऑल्ट से कंपेयर करें तो ऑल्ट्स में पैसा कम है, दैट्स द रीजन यहाँ पे BTC डोमिनेंस हमारे पास जो है वो बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पे BTC डोमिनेंस मैं चाहता हूँ थोड़ी सी डिक्लाइन करे।
बिटकॉइन जो है वो गिरे भी ना, भले स्टेबल करे, इसी पॉइंट के ऊपर स्टेबल करे, लेकिन डोमिनेंस यहाँ पे अगर फॉल करती है तो हम एक अच्छे बाउंसेस जो है वो ऑल्ट कॉइन्स के अंदर जो है वो देख सकते हैं, ठीक है। फिलहाल के लिए इतना ही, लेकिन आप टेलीग्राम अगर अभी तक आपने नहीं ज्वाइन किया तो आप रिस्क में, क्योंकि एक एक मार्केट जो है अभी करंटली फंडामेंटल्स की वजह से जो है वो हिल रही है और फंडामेंटल्स यहाँ पे बहुत ज़्यादा मायने रखते हैं। कोई भी न्यूज़ आती है मार्केट एक एक दिन में हज़ार दो हज़ार, तो अभी तो मार्केट बहुत अनस्टेबल है, तो न्यूज़ के साथ आपका कनेक्ट रहना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपका टेलीग्राम नहीं चलता तो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का भी लिंक आपको मिल जाएगा, वहाँ पे भी सेम अपडेट्स हम प्रोवाइड करते हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, अपना बहुत ही ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।